दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने पंजाब की एक रैली में यह कहा कि दिल्ली की सातों की सातों लोकसभा सीट आम आदमी पार्टी जीत रही है। आम आदमी पार्टी के दिल्ली संयोजक गोपाल राय हमारे साथ बातचीत के लिए, इसका क्या अर्थ राजनीतिक रूप से समझा जाए?
देखिए, इसका एक ही अर्थ है कि दिल्ली में सातों सीटें भाजपा हारने जा रही है और दिल्ली के लोगों के ऊपर जिस तरह का अत्याचार भारतीय जनता पार्टी ने किया, जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट के फैसले की धज्जियां उड़ाई गई, जिस तरह से जबरदस्ती जो है दिल्ली का अधिकार छीना गया, कानून बनाया गया, जिस तरह से दिल्ली के अंदर के सारे कामों को रोका जा रहा है और भारतीय जनता पार्टी के जो सातों सांसद हैं दस साल से वो मौन साधे बैठे हैं और मूक समर्थन कर रहे हैं, तो आज दिल्ली के लोग भारतीय जनता पार्टी को हराने की तैयारी कर रहे हैं।
ठीक है। साथ ही पॉलिटिकल अफेयर कमेटी की बैठक भी है आम आदमी पार्टी की कल, उसमें क्या दिल्ली पर भी चर्चा हो?
निश्चित रूप से लोकसभा चुनाव को लेकर के चर्चा होगी और पूरे देश भर में आम आदमी पार्टी को कहाँ कहाँ चुनाव लड़ना है, कैसे लड़ना है, उन सभी विषयों पर चर्चा करेंगे।
ठीक है। अंतिम मेरा एक सवाल है गोपाल जी, इंडिया गठबंधन के साथ आप चर्चा कर रहे हैं सीट शेयरिंग की और उधर आप कह रहे हैं कि सात सीटें दिल्ली में आम आदमी पार्टी जीतेगी, तो ये मान लें कि असम और पंजाब की तरह दिल्ली में भी गठबंधन नहीं होगा, आम आदमी पार्टी अकेले चुनाव लड़ेगी?
देखिए, अभी गठबंधन को लेकर के वार्ता चल रही है, लेकिन एक चीज हम लोग जरूर महसूस कर रहे हैं कि काफी देर हो रही है, तो हमें लगता है कि इस पर जल्दी निर्णय लेने की जरूरत है।
अच्छा,
डिटेल में सभी पहलुओं पर चर्चा कल पीएसी में करेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद। गोपाल राय कह रहे हैं कि पॉलिटिकल अफेयर कमेटी की जो बैठक होगी वो बेहद ही अहम होने वाली है, क्योंकि पहले भी आम आदमी पार्टी ये नाराजगी जाहिर कर चुकी है कि सीट शेयरिंग को लेकर जो कमेटी बैठक कर रही है उसमें काफी देरी हो रही है। पार्टी ये भी कह चुकी है कि वो थक चुके हैं बातचीत कर करके, लेकिन दिल्ली का क्या होगा अब ये बड़ा सवाल है। कैमरामैन पवन के साथ पंकज जैन, दिल्ली, आज तक।